मुख्यमंत्री सिमान योगी आधितिनाज जी उपमुख्यमंत्री ब्रदेश पाठक जी संक्रा आई फाउंडुशन के आरवी रम्नी जी डॉक्तर एश्ष्वी बावारुसुख बाला सुब्रबन्यम जी स्री मौली क्रश्नमूर्ती जी रेखा जुन्जुन्वाला जी संसा से जुड़े अन्य सभी सदसेगां देवी और सज्जनों इस पावन महिने में काशियाना ये अपने आप में एक पुन्य अनुभूती का आउसर होता है यहाँ अपने काशिवासी तो है ही संत जनों और परोपकारियों का भी संग है इसे सुखत संयोग भला क्या हो सकता है अभी मुझे परंपुज्य संकराचायरे जी के साथ दर्सन का प्रसाद पाने का और आशिरवास प्राप्त करने का सोभागे मिला है उनके आशिरवात से ही आज काशी को पुर्वानचल को एक और आधुनिक अस्पताल मिला है भगवान शंकर की नगरी में आरजे शंकरा नेत्र अस्पताल आज से जन जन के लिए समर्पीत है मैं काशी के पुर्वानचल के सभी परिवार जनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है तमसो मा जोतिर गमाया है याने अंदकार से प्रकास की और ले चलो ये आरजे संकरा नेत्र अस्पताल वारनसी और शेत्र के अनेकों लोगों के जीवन से अंदकार दूर करेगा उन्हें प्रकास की और ले जाएगा मैं अभी इस नेत्र अस्पताल को देख कर आया हूँ एक प्रकार से ये आध्यात्मिक्ता और आधुनिक्ता का संगम है ये अस्पताल बुजुर्गों की भी सेवा करेगा और बच्चों को भी नई रोशनी देगा यहां बहुत बड़ी संख्या में गरीबों को मुप्त इलाज मिलने वाला है ये नेत्र अस्पताल यहां के युवाओं के लिए रोजगार के भी नए आउसर लेकर आया है यहां मेडिकल कॉलेजों के छात्र इंटरंसिप कर पाएंगे प्रैक्टिस कर पाएंगे सपोर्ट स्टाप के तौर पर भी यहां के अनेकों लोगों को काम मिलेगा साथियों संक्रा आई फांडेशन के इस नेक काम से जुड़ने का इसके पहले भी मुझे आउसर मिला है मैं जब गुजरात का मुख्यमंत्री था तब बहां भी संक्रा नेत्र अस्पताल खुला था और आपके गुरुजी के सानिज्य में मुझे उस काम का उसर मिला था और आज मुझे आपके सानिज्य में इस कारे का उसर मिला है और मेरे लिए एक बहुत संतोष का विश्य है वैसे पुझ्य स्वामी जे ने बताया भी मेरा एक और सव भाग्य रहा है स्री कांची कामकोटी पिठादी पती जगजगुरु संक्राचारिय चंद्र सेखंद्र सरस्वती महा स्वामी लिंगल का मुझ पर बड़ा आशिरवाद रहा परमाचारे जी को अनेक बार उनके चर्णों में बैठना का मुझे सव भाग्य मिला था परम पुझे जगजगुरु संक्राचारिय स्री जैंद्र सरस्वती स्वामी गल जी का मुझे भावस ने मिला उनके मारदर्सवन में मैंने अनेक कारियों को पूरा किया और अब जगजगुरु संक्राचारिय स्री शंकर विजैंद्र सरस्वती जी का भी मुझे सानिज्य मिल रहा है यानि एक प्रकार से तीन गुरु परंपराओं के साथ नाता जुड़ना इससे बड़ा जीवन का सवभाग्य क्या हो सकता है ये मेरे लिए व्यक्तिकत तौर पर बहुत बड़े संतोष का विशह है आज जगजगुरु ने विशेश तौर पर इस कारकम के लिए मेरे समसदियक शेत्र में आने का समय निकाला मैं यहां के जनप्रतिनीदी के रूप में आपका स्वागत करता हूँ और आपका आभार भी प्रगड़ करता हूँ साथियों आज के दिन मेरे मित्र राकेश जुन जुन वाला जी की याद आना भी बहुत स्वाभाविक है व्यापार जगद में उनकी एक छबी से तो दुन है और दुनिया उनकी बहुत चर्चा भी करती है लेकिन वे सेवा कारियों से कैसे जुड़े थे वो आज यहां दिखाई देता है अब उनकी इस वरासत को उनका परिवार आगे बढ़ा रहा है रेखा जी कापी समय दे रही है और मुझे खुसी हुई कि आज मुझे राकेश जी के पूरे परिवार से भी मिलने का मोका मिल गया मुझे आज है मैंने संक्रा आई हस्पिटल और चित्रकूट आई हस्पिटल दोनों संस्थानों से वारा नसी आने का आगर किया था मैं दोनों संस्थानों का अभारी हूँ कि उन्होंने कासी वास्यों का आगर का मान रखा बीते समय में मेरे संसथी एक शेत्र के हजारों लोगों का चित्रकूट आई हस्पिटल में इलाज किया गया है अब यहां के लोगों को वारा नसी बैहीर दो नए आधुनिक संस्थान मिलने जा रहा है साथियों कासी की पहचान अनंत काल से धर्म और संस्कृति की राजधानी के रुप में रही है अब कासी यूपी के पुर्वांचल के बड़े आरोग्य केंद्र हेल केर हप के रुप में भी विख्याद हो रहा है बी एच्यू में ट्रॉमा सेंटर हो सुपर स्पेशलिटी अस्पताल हो दिन्दैल उपाज़्य अस्पताल और कभीर चौरा अस्पताल में सुविधाएं बढ़ाना हो बुजुर्गों के लिए सरकारी कर्मिचानियों के लिए विशेश अस्पताल हो मेडिकल कॉलेज हो ऐसे अनेक कारिय काशी में दसक में हुए है आज बनारस में कैंसर के लाज के लिए भी आध्धुनिक अस्पताल है पहले जिन मरीजों को दिल्ली मुंबई जाना पड़ता था आज वे यहीं अच्छा पारा है आज बिहार जारखन चत्पिसगर और देश के अन्ने हिस्सों से भी हजारों लोग यहां उपचार के लिए आते हैं हमारी मोक्षदाई निकासी अम नई उर्जा के साथ नए संसाधनों के साथ नव जीवन दाई नी भी बन रही है साथियों पहले की सरकारों के समय वारानस्टी समय पुर्वान्चल में स्वास्त सुविधाओं को जम कर नजर अंदाज किया गया हाला यह थी कि दज साल पहले पुर्वान्चल में दिमागी बुखार के इलाज के लिए ब्लॉक्स तरपर उप्चार केंद्र तक नहीं थे बच्चों की मृत्य होती थी मिडिया में होहला होता था लेकिन पहले की सरकारें कुछ नहीं करती थी मुझे संतोज है कि बीते दिसक में काची ही नहीं पुर्वान्चल के पूरे खेत्र में स्वास्त सुविधाओं का अभुद्पुर्व विस्तार हुआ है आज पुर्वान्चल में दिमागी बुखार का हिलाज करने के लिए सो से अधीक ऐसे केंद्र काम कर रहे हैं दस सालों में पुर्वान्चल के प्रात्विक और सामुदाई केंद्रों में दस हजार से अधीक नए बेड जोड़े गए हैं दस सालों में पुर्वान्चल के गावों में साड़े पाँच हजार से अधीक आईश्मान आरों के मंदिर बनाए गए दस साल पहले पुर्वान चल के जीला अस्पतालों में डायलिसिस तक की सुविदा नहीं थी आज बिश्चे अधिक डायलिसिस युनिट्स का काम कर रही है जहां मरीजों को यह सुविदा मुक्त मिल रही है साथ वे 21 विशदी के नाए भारत ने हेल्ट केर के पती पुरानी सोच और एप्रोच को बदल दिया है आज आरोग्य से जुड़ी भारत की रणदीती के पांच स्तम्ब है पहला प्रिवेंटिव हेल्ट केर यानि बिमारी होने से पहले का बचाओ दूसरा समय पर बिमारी की जान तीसरा मुप्त और सस्ता इलाज सस्ती दवाएं चोथा छोटे शहरों में अच्छा इलाज डक्तरों की कमी दूर करना और पांच बाद स्वास्त सेवा में टेक्नोलोजी का विस्तार